Hello, welcome back students, आपका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। बच्चों, आज मैं आपको Dare और Need के बारे में बताने जा रहा हूँ। Dare और Need ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इसको समझ लेना। आपके एग्ज़ाम्स में आपको काफ़ी प्रॉब्लम खड़े करते हैं। यहाँ आपको स्पीकिंग में भी काफ़ी दिक्कत होती है इसको नहीं जानने की वजह से। तो आपके एग्ज़ाम्स में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आपके स्पीकिंग में या राइटिंग में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं नहीं होगी। क्यों? क्योंकि आज आप Dare और Need का जो प्रॉब्लम है उसको क्लियर करने वाले हैं। Dare और Need के जितने भी सारे डाउट्स हैं वो सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। तो चलो बच्चों, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग Dare और Need के प्रयोग के बारे में सीखेंगे, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, Dare का मतलब होता है साहस करना या हिम्मत करना। Need का मतलब होता है आवश्यकता होना या ज़रूरत होना। दोनों का मतलब आपको समझ आ गई होगी। Dare का मतलब होता है साहस करना या हिम्मत करना और Need का मतलब होता है आवश्यकता होना या ज़रूरत होना, ठीक है। तो इसके प्रयोग किस तरह से होते हैं उसको हम लोग आज डिटेल में समझेंगे, पढ़ेंगे, ठीक है। Dare और Need का प्रयोग दो तरीके से होता है। जैसे मैं आपको दो पार्ट में दिखा रहा हूँ, एक प्रिंसिपल वर्ब के रूप में होता है यानी मेन मेन वर्ब के रूप में होता है, और दूसरा मॉडल एक्सिलरी वर्ब के रूप में होता है। तो प्रिंसिपल वर्ब में Dare और Need का प्रयोग कैसे होता है वो समझेंगे, और मॉडल एक्सिलरी वर्ब में Dare और Need का प्रयोग कैसे होता है वो भी हम लोग समझेंगे। तो चलिए बारी बारी से हम लोग समझते हैं Dare और Need का प्रयोग सेंटेंसेस में किस तरह से करते हैं, या बोलचाल के रूप में हम लोग Dare और Need का प्रयोग सेंटेंस में किस तरह से करेंगे ताकि आपके इंग्लिश काफ़ी इम्प्रूव हो जाए। बच्चों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपके इंग्लिश स्ट्रॉन्ग कैसे हो इसको इसको लेकर के काफ़ी सारे वीडियोस बने हुए हैं चैनल पे, आप ज़रूर से ज़रूर देखना। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। बच्चों, सबसे पहले जान लें कि प्रिंसिपल वर्ब जो होते हैं वो मेन वर्ब होता है। मेन वर्ब, यहाँ आपको समझना होगा कि प्रिंसिपल वर्ब यानी मेन वर्ब जो होते हैं वो टेंस और सब्जेक्ट टेंस और सब्जेक्ट के अनुसार अपना रूप बदल लेता है, यानी टेंस और सब्जेक्ट के अनुसार अपना रूप बदल देता है, वो वर्ब प्रिंसिपल वर्ब होते हैं। तो Dare और Need का प्रयोग सेंटेंस में प्रिंसिपल वर्ब के रूप में कैसे होता है, हम लोग कुछ सेंटेंसेस को बना करके देखेंगे, समझेंगे और सारे डाउट्स को हम लोग क्लियर करेंगे। कुछ सेंटेंसेस को मैं यहाँ लिख रहा हूँ, आप उसको समझेंगे।
You have many sentences on the board. You can see, uh, these sentences. Okay, तो प्रिंसिपल वर्ब के रूप में Need का और Dare का प्रयोग मैंने यह करके दिखाया है, आप समझेंगे। सबसे पहले अंडरलाइन में कर देता हूँ Need को, Need के एंड Need and Dare को। देखिए यहाँ नीडेड, यहाँ Need, Need, dares, Dare, ठीक है। और भी कुछ सेंटेंस लिख सकते हैं, ठीक है। There are many sentences here on the board, you can see here, and I underlined, I underlined, uh, these two words, these two, uh, principal verbs, need and dare. Okay, तो need and dare का प्रयोग प्रिंसिपल वर्ब के रूप में किस तरह से हुआ है, मेन आपको ये समझना, ठीक है। मैंने आपको बताया कि प्रिंसिपल वर्ब जो होते हैं वो सब्जेक्ट और टेंस के अनुसार से आप अपना रूप बदल लेते हैं, ठीक है। जैसे आप देख पा रहे हैं कि ये सेंटेंस प्रेजेंट टेंस के हैं, प्रेजेंट टेंस के हैं, यहाँ सब्जेक्ट है ही, इसलिए Need जो है अपना फिफ्थ फॉर्म में आ गया, यानी वर्ब जो है Need वो चेंज हो गया, एस लग गया इसमें, चूँकि सब्जेक्ट सिंगुलर है। उसी तरह यहाँ भी देखना, ही जो है सिंगुलर सब्जेक्ट है और ये चूँकि पास्ट टेंस में है इसलिए टेंस के अनुसार ये पास्ट फॉर्म हो गया नीडेड। यानी कहने का मतलब है कि, अ, प्रिंसिपल वर्ब वैसे वर्ब होते हैं जो टेंस और सब्जेक्ट के अनुसार से अपना रूप बदल लेता है, ठीक है। तो कैसे Need जो है, ये दोनों वर्ब जो है Need, ये भी प्रिंसिपल वर्ब के रूप में सेंटेंस में प्रयोग होता है और अपना रूप जो है सब्जेक्ट और टेंस के अनुसार से बदल लेता है। अब देखें अगला, you subject, you के अनुसार ये Need आ गया चूँकि वर्ब का पहला रूप आया, यू, यू के साथ यहाँ Need आ गया, यहाँ भी वर्ब का पहला रूप है, ये भी प्रेजेंट टेंस है, ये भी प्रेजेंट टेंस है, ठीक है। तो कैसे Need और Need जो है अपना रूप चेंज कर लेता है सब्जेक्ट के अनुसार से। यहाँ सब्जेक्ट ही था इसलिए नीड्स हो गया, यहाँ सब्जेक्ट you था इसलिए यहाँ Need आया। तो Need कैसे अपना रूप बदल लेता है सब्जेक्ट के अनुसार और टेंस के अनुसार। एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है कि यदि दो वर्ब Need के साथ एक और कोई वर्ब रहे तो उसको टू से कनेक्ट करते हैं, टू से जोड़ते हैं। जैसे you need to go there, आपको वहाँ जाने की ज़रूरत है। तो ठीक है, नीड एक वर्ब है, ज़रूरत होना या आवश्यकता होना, मैंने आपको बताया, ठीक है। और गो, गो भी एक वर्ब है, ये भी एक वर्ब है, ये भी एक वर्ब है। तो दो वर्ब जब आपस में जुड़ रहे हैं तो इसको जोड़ते हैं टू से, ठीक है। नीड के साथ एक और वर्ब कोई आता हो तो उसको टू से कनेक्ट हम लोग करते हैं, ठीक है। उसी तरह Dare का देखेंगे, Dare का प्रयोग जो कि चूँकि सब्जेक्ट सी है यानी सिंगुलर सब्जेक्ट है तो और ये टेंस प्रेजेंट टेंस है, इसलिए ये अपना रूप बदल दिया, Dare से हो गया, ठीक है। यहाँ भी देखें सब्जेक्ट सी है, सिंगुलर सब्जेक्ट, यहाँ भी Dare जो है अपना रूप बदल दिया, Dare से हो गया, चूँकि ये प्रेजेंट टेंस में है, ये भी प्रेजेंट टेंस में है। तो आप इन सारे सेंटेंसेस में देख रहे हैं कैसे नीड और Dare जो है अपना रूप बदल लेता है, किसके अनुसार, सब्जेक्ट और टेंस के अनुसार से। तो नीड प्रिंसिपल वर्ब के रूप में प्रयोग हुआ है और प्रिंसिपल वर्ब क्या होते हैं, सब्जेक्ट और टेंस के अनुसार से अपना रूप बदल देते हैं। उसी तरह नीड का और Dare का प्रयोग यहाँ हुआ है। तो आपने देखा कि कैसे नीड और Dare का प्रयोग प्रिंसिपल वर्ब के रूप में किया जाता है, यानी अपना रूप चेंज कर लेता है टेंस और सब्जेक्ट के अनुसार से। यहाँ भी देखें you subject है और Dare यानी वर्ब का पहला रूप यहाँ हुआ है प्रयोग, यानी Dare जो है एक चीज़ यहाँ भी आया हुआ है, दो वर्ब, दो वर्ब नीड के Dare के साथ एक और वर्ब है तो ये टू से कनेक्ट हो गया है, ठीक है। तो इन सारे सेंटेंसेस में आप देखा कि कैसे नीड और Dare का प्रयोग प्रिंसिपल वर्ब के रूप में होता है। प्रिंसिपल वर्ब वैसे वर्ब होते हैं जो टेंस और सब्जेक्ट के अनुसार से अपना रूप बदल देता है। उसी तरह Dare और नीड का प्रयोग सेंटेंस में हुआ है। सारे सेंटेंसेस में Dare जो हैं और नीड अपना रूप बदल ले रहे हैं सब्जेक्ट और टेंस के अनुसार से। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लग रहा है। आपने देखा अभी तक कि कैसे नीड और Dare जो है प्रिंसिपल वर्ब के रूप में प्रयोग हुआ है, यानी अपना रूप सब्जेक्ट और टेंस के अनुसार से बदल लिया है। तो प्रिंसिपल वर्ब के रूप में आपने नीड और Dare का प्रयोग सीखा। अब देखते हैं कि मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब में आप नीड और Dare का प्रयोग कैसे करते हैं। आपको मेन फोकस देना है, करना है कि जैसे आपको इसमें नेगेटिव, नेगेटिव पॉइंट्स को समझना अत्यंत आवश्यक है, नेगेटिव सेंटेंस को समझना अत्यंत आवश्यक है। यदि नीड और Dare का प्रयोग नेगेटिव सेंटेंस के रूप में हुआ है, यानी नेगेटिव सेंटेंस में होता है, तो वहाँ आपको क्या प्रयोग करना है, ये अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं और काफ़ी गलतियाँ कर देते हैं, जिसकी वजह से आपके आंसर्स गलत हो जाते हैं, आपको मार्क्स नहीं मिलते हैं। तो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब में नीड और Dare का प्रयोग कैसे होता है नेगेटिव सेंटेंस में, ये आपको समझाते हैं।
मैंने Dare not और Need not लिखा, डेयर्स not और नीड्स not लिखा। तो नेगेटिव सेंटेंस जब आप बनाते हैं Dare को लेकर के और Need को लेकर के, तो आपको सेंटेंस का स्ट्रक्चर कैसे होना चाहिए, सेंटेंस में किस तरह से आप Dare और, और Need का प्रयोग नेगेटिव सेंटेंस के रूप में करेंगे, ये बात जान लेना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। तो बच्चों मैं आपको क्लियर कर दूं, जब भी Dare और Need का प्रयोग नेगेटिव सेंटेंस में होता है तो डेयर्स not और नीड्स not, dares not और नीड्स not का प्रयोग हम लोग नहीं करेंगे। क्या प्रयोग करेंगे? Dare not और Need not. तो कहाँ करेंगे? Dare not और Need not का प्रयोग करना है, डेयर्स not और नीड्स not का प्रयोग नहीं करना है। तो आखिर इन दोनों का प्रयोग करना है तो कहाँ करेंगे, किस तरह के सब्जेक्ट में? तो मैं क्लियर कर देता हूँ, ऑल सब्जेक्ट। ऑल सब्जेक्ट का मतलब singular and plural. Singular subject के साथ आप, अ, Dare not और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ Dare not, singular subject के साथ Need not और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आप Need not का प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो सेंटेंसेस को लिखते हैं। यहाँ आपको क्लियर कर देना मैं चाहता हूँ कि कैसे, देखिए सब्जेक्ट सिंगुलर है लेकिन इसके साथ Dare not का प्रयोग हुआ है, ये सब्जेक्ट प्लूरल है इसके साथ Dare not का प्रयोग हुआ है। यानी सब्जेक्ट किस कुछ भी क्यों ना हो, सिंगुलर हो या प्लूरल हो, उसके साथ नेगेटिव जो होता है वो Dare not ही होता है और Need not ही होता है। ये नहीं कि आप डेयर्स not और नीड्स not का प्रयोग करेंगे, ये गलत हो जाएगा। यानी आपको प्रयोग करना है Dare not और Need not. ठीक है, यहाँ भी देखें, जी हाँ, तो आपको समझ आ गई होगी कि Dare नॉट और Need नॉट का प्रयोग सेंटेंस को लेकर के दो प्रकार से प्रयोग करते हैं। पहला तो प्रिंसिपल वर्ब जो सब्जेक्ट और टेंस के अनुसार से अपना रूप बदल देता है। दूसरा मॉडल एक्सिलरी वर्ब जिसमें नेगेटिव सेंटेंस जो बनते हैं उसमें आपको Dare नॉट और Need नॉट का प्रयोग करना होता है, न कि डेयर्स नॉट और नीड्स नॉट। यदि आप क्वेश्चन में आंसर देंगे तो डेयर्स नॉट और नीड्स नॉट का प्रयोग करेंगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। आपको प्रयोग करना है Need नॉट और Dare नॉट का, ठीक है। तो बच्चों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा लगा होगा। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर लिखना, बताना, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपके इंग्लिश कैसे मजबूत हो इसके लिए इसको लेकर के बहुत सारे वीडियोस बने हुए हैं चैनल पे, आप ज़रूर से ज़रूर देखें। Thanks for watching.